एक बार कुछ दोस्त घूमने के लिए निकले, वो अच्छे दोस्त थे और घूमते हुए जंगल की तरफ जा रहे थे। जब सभी दोस्त जंगल में पहुँचे तो उन्होंने अपने खाने के लिए सामान निकाला और कहा कि अब हमें खाना खा लेना चाहिए फिर हम आगे का सफर पै करेंगे। क्योंकि शाम तक हमें घर भी पहुँचना है। इसलिए पहले थोड़ा सा खाना खा लिया जाए फिर सभी लोग खाना खाते हैं और खाना खाकर जैसे ही उठे तो उन्होंने कहा कि अब हमें इस जंगल में थोड़ी थोड़ी दूरी पर घूमते हुए और आनंद के साथ य चूट गया है। उन्में से जब एक ने गिंती की तो अपने आपको नहीं गिना, बाकी पांचों को गिना और कहा कि हम तो केवल पांच ही हैं। लेकिन हम तो छे होने चाहिए। इसका मतलब एक दोस्त हमारा कहीं चूट गया है। फिर बारी-बारी से सभी ने गिनती की। लेकिन गिनती करते समय उन्होंने अपने आपको छोड़कर बाकी पांचों को गिना। अब वो समझ गए कि एक उनमें से कहीं छूट गया है। अब हमें उसे धूंडना चाहिए। तो सभी मिलकर उस दोस्त को धूंडने लगे। जब धूंडते हुए काफी समय हो गया तो ठक कर एक जगा बैठ गए और सोचने लगे एक साथी हमारा आया था। वो भी हमसे खो गया है। अब हम अपने साथी को कैसे धूंडेगे। तब ही वहां से एक आदमी बुजर रहा था। उस आदमी को बुजरते देख उनमें से एक दोस्त ने पूछा कि क्या आपने हमार मूर्खता की बाते कर रहे हैं जबकि 6 के 6 यही खड़े हुए हैं। फिर उस आदमी ने कहा कि तुम तो पूरे पागल हो। लेकिन उसने कहा कि जब हम गिंती करते हैं तो हम 5 ही निकलते हैं। तब उस आदमी ने कहा तुम गिंती कैसे करते हो। तब भी अपने आपको अब उनकी बात समझ में आ गई कि हम अपने आपको नहीं गिन रहे थे। बाकी तो हम सब यहीं हैं इसलिए कहते हैं कि ज्यादा तेज होना भी मूर्खता का परिनाम साबित होता है।